साहिब को चाहिए कुदब खाना पर पुल मगर भैसिया कहें जस्ट कूल कूल पूल दरसल साहिब उलकी बंसी बजा रहे हैं तो वैपारी भैसिया का शहरवाले तो कुदब खाना के जाम से हर रोज बाबस्तर होते हैं इस बार भईये की डेरी से निकल कर ताजा ताजा दूप देने वाली भैस पहुचिए कुदब खाना खुद को जाम और वैपारियों से खिरा देख पहली बार तो समझ ही नहीं आया कि क्या करें एक बार तो लगा कि रेश्मा की जवानी खत्रे में पड़ गए वैपारियों के हाथ में बाजा देख लगा कहीं पसंदी की तरहां नचाना दिया जाए लेकिन एक सज्जन की बास सुनकर भैसिया को पूरा माजरा पता चालती है अब भैस के आगे बीन बजाने से शायद कुछ सुनवाई हो जाए कभी कबार ऐसा होता है ना सुनवाई नहीं हो रही है तो शायद कहीं न कहीं हमारे कमिशनर साब को ये सोचने पे मजबूर हो जाए कि ये हाँ परशान है वे अपारी अच्छा तो माजरा ये है तरसल बैंट तो इन बेचारों की बजी है मगर सुभा शाम दूट देने के अलावा मैं कर भी क्या सकती है पहली बार भाईये ने डेरी से बाहर निकाला तो कुदब खाना का जाम भी देख लिया सज्जन की बास सुनी तो लगा दुख्टों का बहार शूट पड़ा है मगर साहिब कहते हैं अगली बार कुदब खाना आओगी तो किना जाम में फसे पुल से होकर गुजरना इस बीच किसी ने कान में आकर कहा कि पुल से तो कारे फराटा भरेंगी खैनी रगटे साहिब के मात हद वजिहत न कराएं इसके लिए पुल का ऐडिया दिया गया ये सब सुन कर भैसिया ने कश्मा कश भरी नजरों से भाईये की तरफ देखा और कहा भाग भाईये फटे में टांग अड़ाने से अच्छा है चल खिसक ले फिर क्या था भाईये की बाहों में बाहे डाल भैसिया उड़ांचू हो गई व्यापारियों ने अब साहिब को जगाने के लिए बुद्धू की डेरी से भैसिया का इंतिजाम कराया भैसिया बुद्धू की दी लेहादा पूरा कोपरेट किया जब तक व्यापारियों ने पीन नहीं बजा ली अपनी चखा से भिली तक नहीं लेकिन जिसका बैंड बज रहा हो उससे पीन बजाते देख बुद्धू की भैसिया के लिए भी कम दिलचस्प नहीं था विलाल कहा ये जा रहा है कि साहिब ने पूरा औरकेस्ट्रा तैयार कर लिया है जिसमें ये गाना बजने वाला है लागा चुनरी में दाग छुपाऊं कैसे भर जाओं कैसे